हेलो बच्चों, आप सभी का स्वागत है Alpha Institute में। और आज हम करने वाले हैं आपकी ट्वेल्थ की बायोलॉजी और chapter 1 से लेके chapter 5 तक, ठीक है। ठीक, तो chapter 1 से लेके chapter 5 तक के जितने भी इंपॉर्टेंट सब्जेक्टिव क्वेश्चन है तो आज की क्लास में हम डिस्कस करने वाले हैं। यानी कि आज की क्लास में हम इन्हीं सभी क्वेश्चन को करेंगे। तो सभी बच्चे लिंक को शेयर कर दीजिए ताकि सभी बच्चे आ जाएं, फिर हम लोग क्लास को स्टार्ट करें, ठीक है। और इसके पीछे की जो भी क्लासेस हुई है आप सभी बच्चे देख लेना, ओके, क्योंकि वो भी आपके ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन हो चुकी है chapter 1 से लेके chapter 5 तक के। और वो क्लास ऐसी क्लास है जिसमें आपके बोर्ड एग्जाम में पूछे गए क्वेश्चन हैं और जिनके आने के चांसेस हैं, ठीक है। तो सभी बच्चे का स्वागत है भाई क्लास में। चलिए क्लास को बेटा स्टार्ट करते हैं बिना देरी के, है ना, बिना देरी के हम क्लास को स्टार्ट करते हैं क्योंकि बहुत कम टाइम में हमें ज़्यादा से ज़्यादा करनी है। तो कम टाइम में ज़्यादा से ज़्यादा करने के लिए मुझे आपका भी सहयोग चाहिए कि आपको शांतिपूर्वक धैर्यपूर्वक बना के क्लास में ध्यान देने हैं, ना कि इधर उधर की बातों में ध्यान देने हैं, ठीक है। चलिए बेटा, पहला क्वेश्चन है कि किसी परागकोश का सुसज्जित अनुप्रस्थ काटी आरेख द्वारा वर्णन करें। यानी किसी भी परागकोश का, सॉरी, किसी परागकोश का सुसज्जित, यानी भाई यहाँ पे किसका पूछ रहा है, एंथर का अनुप्रस्थ का काट का आरेखी दृश्य वर्णन पूछ रहा है कि इसका आरेख बनाइए, इसका जो डायग्राम बनाना है, साथ साथ डायग्राम बनाने के बाद आपको क्या करने बच्चे, नेमिंग करने हैं, ठीक है। तो चलिए बच्चे हम लोग सॉल्व करते हैं और साथ साथ आपको बनाने भी है, है ना, साथ साथ आपको मेरे साथ बनाते हुए चलने हैं, ठीक है। परागकोश का आपका अनुप्रस्थ काट पूछ रहा है। बेटा आप सभी को पता है कि परागकोश के अंदर कितनी चार लघु बीजाणुधानी होती है। कितनी लघु बीजाणुधानी होती है बच्चे? चार लघु बीजाणुधानी होती है। कहाँ होती है? इस परागकोश के अंदर होती है, ठीक है। इस परागकोश के अंदर चार लघु बीजाणुधानी होती है, है ना। एक यहाँ हो गई और एक यहाँ हो गई, ठीक है, और एक यहाँ हो गई। ये क्या होती है बच्चे? ये चार लघु बीजाणुधानी, ठीक है। तो परागकोश के अंदर कितनी चार लघु बीजाणुधानी होती है और बीच में इसका, बीच में बच्चे क्या होता है, बीच में इसका संवहन पूल होता है, ठीक, ये है, ओके। अब यही जो लेयर है, इस लेयर की बच्चे चार परती होती है, है ना। एक सबसे अंदर वाली परत, है ना, फिर उसके बाद अंदर के बाद मध्य परत, ठीक है, मध्य परत के बाद बच्चे कौन सी? अंतःस्थितियम। मान लो यहाँ पे ये अंतःस्थितियम है, क्या है? अंतः स्थितियम है। और अंतःस्थितियम के बाद सबसे बाहरी जो लेयर है उसको हम कहते हैं बाह्य परत कहते हैं। क्या कहते हैं? बाह्य परत। और इस बाह्य परत के अंदर बीजाणु जनन उत्तक क्या होते हैं? बीजाणु जनन उत्तक होते हैं। तो सारे में बेटा यही सारी चीजें होंगी, तो हमें आप सारे में बना लेना, ठीक है। सभी में आपको यही चीजें देखने के लिए मिलेंगी, कुछ अलग सी चीजें आपको यहाँ पे नहीं मिलेंगी, ठीक है। तो ये बेटा जब हम अपने एक परागकोश का, कौन सा परागकोश, इस वाले परागकोश का हम सेक्शन कट करते हैं, तो सेक्शन कट करने पे हमें कुछ इस प्रकार की संरचनाएं देखने के लिए मिलती है, ठीक है। अब बेटा अगर हम इसकी नेमिंग करें, क्या क्या इसके अंतर्गत पाए जाते हैं, देखो ये जो लेयर है बेटा इसको हम कहते हैं लघु बीजाणुधानी। क्या बोलते हैं? लघु बीजाणुधानी, ठीक। क्या है? लघु बीजाणुधानी है। लघु बीजाणुधानी के बाद बेटा इसके अंदर क्या है? लघु बीजाणु या बीजाणु उत्तक है। क्या है इसके अंदर? क्या है भाई? बीजाणु उत्तक है, ठीक है। अंदर क्या है? बीजाणु, बीजाणु उत्तक है, ठीक। अंदर क्या है? बीजाणु उत्तक है। उसके बाद बीजाणु उत्तक के बाद बेटा क्या है? अंदर की जो लेयर है ये पीली वाली, इसको हम कहते हैं टैपेटम। क्या कहते हैं? ये टैपेटम की लेयर है। टैपेटम के बाद बच्चे इस लेयर को हम कहते हैं मध्य परत। क्या बोलते हैं? मध्य परत कहते हैं। मध्य परत के बाद जो लेयर आती है इसको हम अंतःस्थितियम, अंतः स्थितियम कहते हैं। और अंतःस्थितियम के बाद सबसे बाह्य परत को हम कहते हैं, सबसे बाहरी परत को बाह्य परत कहते हैं। यही बेटा आपका क्या है? लघु बीजाणुधानी का एक सेक्शन है, है ना। इसको सेक्शन कट करने पे आप इसको इस तरह की संरचनाएं दिखाई देती है, ठीक है। अब इसी के बारे में आपने क्या कर देने हैं, एक एक के बारे में वर्णन कर देने हैं, ठीक है। चलो नेक्स्ट देखते हैं। एक लघु बीजाणुधानी के विस्तारित परिदृश्य का वर्णन करें। एक लघु बीजाणुधानी के विस्तारित परिदृश्य का वर्णन करें। यहाँ पे बेटा क्या पूछ रहा है कि एक लघु बीजाणुधानी के विस्तारित परिदृश्य का वर्णन करें। अब यहाँ पे इसके विस्तारित परिदृश्य का आपको क्या करना है, वर्णन करने हैं। यानी आपको यहाँ पे एक एक नेमिंग के बारे में बेटा, एक एक नेमिंग के बारे में आपको यहाँ पे शो करने हैं। क्या बनाओगे देखो, ये बेटा लघु बीजाणु धानी होती है, ठीक है। क्या होती है? लघु बीजाणु धानी। और इस लघु बीजाणु धानी में क्या होते हैं? बीजाणु जनन उत्तक। क्या होंगे? बीजाणु जनन उत्तक होंगे। जब बीजाणु जनन उत्तक होंगे, इनमें इनका क्या होगा बच्चे? लघु बीजाणु। क्या होगा? लघु बीजाणु होगा। इतनी बात क्लियर। और उसके बाद बेटा सबसे अंदर की जो लेयर होती है, सबसे अंदर वाली जो लेयर होती है, उस लेयर को हम कहते हैं टैपेटम की लेयर। क्या कहते हैं? टैपेटम की लेयर। तो ये बेटा सबसे अंदर की लेयर क्या है? ये सबसे अंदर की ये लेयर होती है। और ये जो लेयर होती है ना, ये क्या होती है? केंद्रक युक्त होती है, यानी कि इनका क्या होता है, इनमें इनका केंद्रक है, ठीक है। ये केंद्रक युक्त होती है, बाकी जो भी लेयर होगी वो केंद्रक युक्त नहीं होंगी, लेकिन जो ये टैपेटम की लेयर होती है बच्चे, वो क्या होती है? केंद्रक युक्त होती है। किसकी बनी होती है? यानी कि टैपेटम की जो सेल होगी उनमें क्या होगा? केंद्रक प्रेजेंट होगा, ठीक है। उसके बाद जो लेयर आएगी बेटा वो बाहरी लेयर आती है, है ना, ये हो गई। इसके बाद कौन सी लेयर आएगी? ये मध्य परत आएगी, ठीक है। मध्य परत को इस, इस तरीके से बना लो। मध्य परत के बाद बच्चे, मध्य परत जैसे ही खत्म होगी आएगी कौन सी? अंतःस्थितियम। क्या आएगा? ये अंतःस्थितियम, ठीक है। ये क्या आएगा बच्चे? अंतःस्थितियम आएगा। और ये अंतःस्थितियम, ठीक है। और अंतःस्थितियम के बाद सबसे बाहर की जो लेयर आएगी, उस बाहर के लेयर को हम कहते हैं बाह्य परत कहते हैं। तो जब आपसे ये पूछा जाएगा कि एक लघु बीजाणुधानी के विस्तारित परिदृश्य का वर्णन करें, तो आपको ये विस्तारित परिदृश्य का वर्णन करने, यानी कि ये डायग्राम, यानी कि आपको उसमें लघु बीजाणु को शो अप करने हैं, साथ साथ उसके जितनी भी परतें होती हैं उन परतों के बारे में आपको बतानी है, ठीक है। अब नेमिंग कर दो बच्चे, आप सभी को पता है भाई कुछ अलग चीज है नहीं, आपकी पड़ी हुई चीज है, है ना। यहाँ पे बच्चे क्या है? लघु बीजाणुधानी। क्या है? लघु बीजाणुधानी है, ओके। क्या है बच्चे? लघु बीजाणुधानी है। इसके बाद बेटा ये जो टैपिटम की लेयर है, क्या है? टैपिटम है। टेपिटम के बाद बच्चे ये जो लेयर आती है इसको हम कहते हैं मध्य परत। क्या बोलेंगे? ये जो ग्रीन वाले लेयर को मध्य परत, इसको हम कहते हैं अंतःस्थितियम, ठीक है, अंतः स्थितियम और ये सबसे बाहरी को बाह्य परत कहते हैं, ठीक है। सबसे बाहर वाली जो लेयर होगी उसको हम बाह्य परत, और इसके अंदर ये क्या होंगे बेटा, लघु बीजाणु होते हैं। अब इन्हीं के बारे में आपको लिख देने हैं कि सभी के क्या-क्या कार्य होते हैं, यानी कि लघु बीजाणु को हम कहते हैं माइक्रोस्पोर। क्या बोलेंगे, इस लघु बीजाणु को हम माइक्रोस्पोर कहते हैं। क्लियर बात? तो दो क्वेश्चन हमने देख लिया। जब आपसे पूछा जाएगा कि एक लघु बीजाणुधानी के विस्तारित परिदृश्य का वर्णन करें तो आपको ये डायग्राम बना देने हैं, ठीक है। इसके बाद बेटा इसके बारे में एक के बारे में नेमिंग कर देनी है। और जब आपसे पूछेगा कि किसी परागकोश का सुसज्जित अनुप्रस्थ काटी आरेख द्वारा वर्णन करें तो आपको ये परागकोश का यानी जो एंथर है उसके अंदर की क्या-क्या चीजें हैं, क्या-क्या प्रेजेंट है, इन सभी चीजों को आपको वहां पे मेंशन कर देने, वहां पे आपने दिखा देने हैं। इतनी बात क्लियर? क्या इतनी बात सभी बच्चे को क्लियर है? कोई भी ऐसा बच्चा है जिसको कहीं पे भी प्रॉब्लम है, दिक्कत है? हाँ या ना? क्या इतनी बात सभी बच्चे को क्लियर है या कोई ऐसा बच्चा है जिसको प्रॉब्लम है? अब बच्चे बातें नहीं करनी है। और ये जो मैं आपको क्वेश्चन लेके आई हूँ कोई नई चीज, नई क्वेश्चन नहीं है, ये आपकी पढ़ी हुई चीज है, आपकी पढ़ी हुई चीज है, आपको समझ में आनी चाहिए, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला, त्रिक संलयन किसे कहते हैं, ट्रिपल फ्यूजन किसे कहते हैं? क्या कोई बच्चा आंसर दे सकता है? तो सभी बच्चे के बच्चा मुझे आंसर कमेंट में दिखने चाहिए। बताइए त्रिक संलयन किसे कहते हैं, त्रिक संलयन किसे कहते हैं, त्रिक संलयन किसे कहते हैं? क्या कोई बच्चा आंसर लिख सकता है या आंसर बता सकता है कि मैम त्रिक संलयन इसे कहते हैं? डेफिनेशन सभी बच्चे के, भाई गलत ही लिखना है लेकिन लिखना है डेफिनेशन, सभी बच्चे लिखो फटाफट कि त्रिक संलयन किसे कहते हैं। बेटा त्रिक संलयन का मतलब आप सभी को पता है कि भ्रूणकोश के अंदर है ना, ये तो मैं आपको लिखूंगी, अब आपको यहीं पे थोड़ा सा समझा दूं। बेटा ये हमारा भ्रूणकोश है, है ना, इसको हम क्या कहते हैं, एम्ब्रियो एम्ब्रियो सैक यानी कि भ्रूण कोश कहते हैं। और इस भ्रूण कोश में बेटा आपको पता है कि सात सेल आठ न्यूक्लियस होते हैं। कितने होते हैं बच्चे? सात सेल आठ न्यूक्लियस। कितने होते हैं? सात सेल और आठ न्यूक्लियस होते हैं। और इन सभी का अपना अपना केंद्रक होता है, है ना। और आप सभी को पता है बेटा इनमें जो पोलर न्यूक्लियाई होता है ना, जो पोलर न्यूक्लियाई होगा, एक नरयुग्मक क्या करेगा, द्वितीय यानी द्वितीय केंद्रक या पोलर न्यूक्लियाई के साथ संलयित हो जाएगा ना, फ्यूज कर जाएगा, संलयन की क्रिया करेगा और प्राथमिक भ्रूणपोष का निर्माण होगा। और इसी क्रिया को हम कहते हैं त्रिक संलयन कहते हैं। तो आप क्या लिखोगे कि भ्रूणकोश के अंदर दूसरे नरयुग्मक का केंद्रक द्वितीय केंद्रक के संलयन कर, द्वितीय केंद्रक से संलयन कर प्राथमिक भ्रूणपोष को बनाता है, चूँकि इसमें तीन केंद्रकों का संलयन होता है, ठीक है, अतः इसे त्रिक संलयन कहते हैं, ठीक है। तो क्या लिखोगे बेटा कि भ्रूणकोश के अंदर, ठीक है, भ्रूणकोश के अंदर दूसरे नरयुग्मक के केंद्रक का संलयन, ठीक है। आंसर क्या लिखोगे सभी बच्चे, आंसर लिखो, क्या लिखोगे आंसर? भ्रूणकोश के अंदर, भ्रूणकोश के अंदर दूसरा, दूसरे नर युग्मक का, दूसरे नर युग्मक का केंद्रक, केंद्रक द्वितीयक केंद्रक के साथ, द्वितीयक केंद्रक के साथ, केंद्रक के साथ संलयन की, संलयन कर, संलयन कर प्राथमिक भ्रूणपोष, प्राथमिक प्राइमरी एम्ब्रियो सैक, ठीक है, तो प्राथमिक भ्रूणपोष, भ्रूणपोष बनाता है। चूंकि, चूंकि इसमें तीन केंद्रकों का, तीन केंद्रकों का, ठीक है, इस, क्योंकि इसमें तीन केंद्रकों का संलयन होता है। क्या होता है इसमें? तीन केंद्रकों की, तीन केंद्रकों का संलयन, तो तीन केंद्रकों का संलयन होता है। क्या होगा बेटा देख लो, यहाँ पे आप ब्रैकेट में लिख सकते हो, क्या लिखोगे कि, अ, दूसरा यानी कि यहाँ पे लिख सकते हैं नरयुग्मक, ठीक है, नरयुग्मक क्या है बच्चे, एन है plus polar nuclei, polar nuclei क्या है ये टू एन है, बराबर क्या बन जाएँगे थ्री एन यानी कि भ्रूणपोष, ठीक है, संलयन होता है। इसे, इसे त्रिक संलयन, इसे त्रिक संलयन, त्रिक संलयन और त्रिक संलयन को ट्रिपल, ट्रिपल फ्यूजन, ट्रिपल फ्यूजन कहते हैं। ठीक है, क्या कहते हैं? ट्रिपल फ्यूजन कहते हैं। यानी कि त्रिक संलयन किसे कहते हैं? तो क्या लिखोगे बेटा कि भ्रूण कोश के अंदर यानी कि एम्ब्रियो सेक के अंदर नर युग्मक का केंद्रक न दूसरे नर युग्मक का केंद्रक द्वितीय केंद्रक के साथ संलयन करके प्राथमिक भ्रूणपोष बनाता है। चूंकि इसमें तीन केंद्रकों का संलयन होता है, यानी कि दूसरे नर युग्मक का एक न्यूक्लियस और पोलर न्यूक्लियाई का दो केंद्रक आपस में संलयित होके संलयन करते हैं, इसे ही त्रिक संलयन कहते हैं या इस क्रिया को हम ट्रिपल फ्यूजन कहते हैं। ठीक है, तो इतनी बात सभी बच्चे को समझ में आ गई बेटा, नोट कर लो फटाफट। देखो ऐसे क्वेश्चन है, सोचो अगर जो बच्चा पढ़ा होगा तो बोलेगा मैम ये तो बड़ा ही सिंपल है। जिस बच्चे ने जिसका डाउट क्लियर होगा, जो बहुत अच्छी तरीके से पढ़ लिया होगा, तो वो तो बोलेगा कि ये तो बड़ा ही सिंपल है, है ना, इतना इजी इजी आ गया कहाँ से। लेकिन जो बच्चा नहीं पढ़ा होगा उसको प्रॉब्लम होगी, सोचेगा भाई कहाँ से आ गया, क्या लिखे। ठीक है, तो जिस बच्चे का क्लियर है बहुत बढ़िया बात है, जिस बच्चे का क्लियर नहीं वो नोट डाउन करते हुए चले, मेरे साथ लिखते हुए चले। ठीक है, अगला क्वेश्चन की तरफ चलते बेटा। अपरा क्या है? अपरा द्वारा स्रावित चार हार्मोन्स का वर्णन करें। व्हाट इज दिस अपरा? अपरा क्या है और अपरा द्वारा चार हार्मोन, यानी कि जो देखो अपरा क्या होती है ना, एक लेयर है, एक परत है और इसको हम प्लेसेंटा कहते हैं। और ये कब बनती है बेटा? ये जब तब बनती है जब कोई भी महिला प्रेग्नेंट है तो उसके बच्चे को पोषण के लिए, गैसों का आदान प्रदान करने के लिए, उत्सर्जन के लिए, प्रेगनेंसी को बनाए रखने के लिए पूरा योगदान अपरा देता है। ये जब तक कोई भी महिला प्रेग्नेंट है, है ना, कोई भी एक लेडीज प्रेग्नेंट है, तो ये जो अपरा की झिल्ली होती है ना, मेम्ब्रेन होती है ना, वो क्या करती है, हार्मोन्स को रिलीज करती है। यानी कि जब तक कोई भी महिला प्रेग्नेंट है तो ये अंतःस्रावी अंगों के रूप में या अंतःस्रावी ग्रंथियों के रूप में कार्य करते हैं। क्या करते हैं? अंतःस्रावी अंगों के रूप में या तो अंतःस्रावी ग्रंथियों के रूप में कार्य करते हैं। तो क्वेश्चन क्या पूछा जा रहा है बच्चे की अपरा क्या है और अपरा द्वारा स्रावित चार हार्मोन्स का वर्णन करें। ठीक, बड़ा अपरा क्या है? तो अपरा को आप क्या लिखोगे? अपरा अंतःस्रावी ऊतक या अंग होते हैं। अपरा को हम क्या कहते हैं? या तो ये अंतःस्रावी ऊतक है या तो ये अंतःस्रावी अंग है जो गर्भाशय शिशु को, ठीक है, जो गर्भस्थ शिशु को गर्भाशय के साथ जोड़ने में मदद करता है। ठीक है, तो क्या लिखोगे बेटा? अपरा अंतःस्रावी ऊतक या अंग है। ठीक है, आंसर क्या लिखोगे? अपरा अंतःस्रावी ऊतक या अंग है जो गर्भस्थ शिशु को, जो गर्भस्थ शिशु को जोड़ने में मदद करता है, ठीक है, जोड़ने में मदद करता है, जो गर्भस्थ शिशु को जोड़ने में मदद करता है, ठीक है। और यह भ्रूण को पोषण देता है और भ्रूण को अपरा द्वारा यानी प्लेसेंटा, तो अपरा द्वारा भ्रूण को अपरा द्वारा माता से, माता से पोषण भी मिलता है भाई। क्या मिलेगा? माता से पोषण मिलता है, ठीक है, ठीक है, अपरा द्वारा पोषण भी मिलता है, ठीक है। और आगे क्या लिखोगे बेटा कि अपरा द्वारा, अपरा द्वारा स्रावित, अपरा द्वारा चार स्रावित हार्मोन्स, हार्मोन्स निम्नलिखित हैं। क्या है? निम्नलिखित है। तो ये निम्नलिखित कितने हैं बच्चे, कितने हैं? क्या बच्चा कोई कमेंट में लिख सकता है कि ये जो हमारी अपरा है इसके द्वारा जो स्रावित हार्मोन्स हैं उनके नाम क्या हैं? तो देखो बेटा, ये जब भी कोई भी महिला प्रेग्नेंट है तो ये अंतःस्रावी के रूप में कार्य करती है। तो एस्ट्रोजन, प्रोजेस्टान, मानव जरायु गोनाडोट्रोपिन और रिलैक्सिन, ठीक है। तो कौन कौन सा बेटा ये रिलीज करता है? एस्ट्रोजन, ठीक है, एस्ट्रोजन हार्मोन्स रिलीज करता है, साथ साथ प्रोजेस्ट्रॉन हार्मोन्स, ठीक है, प्रोजेस्ट्रॉन हार्मोन्स, प्रोजिन, प्रोजेस्ट्रॉन के साथ साथ बेटा मानव मानव जरायुज, ठीक है, जरायुज गोनाडोट्रोपिन गोनाडोट्रोपिन, ठीक है, गोनाडोट्रोपिन हार्मोन्स रिलीज करता है। और इसके साथ साथ एक हार्मोन्स है जिसका नाम है रिलैक्सिन। क्या है? रिलैक्सिन। तो ये जो अपरा के द्वारा ये चार हार्मोन्स रिलीज होते हैं और इसको हम कहते हैं सॉरी एच, ठीक है, इसको हम कहते हैं शॉर्ट में एच यू जी, ठीक है, एच यू जी यानी कि ह्यूमन सॉरी एच सी जी कहते हैं, ठीक है, एच सी जी कहते हैं, ठीक है। तो ये चार प्रकार के जो हार्मोन्स होते हैं ये मानव अपरा के द्वारा रिलीज होते हैं। तो जब भी पूछा जाएगा कि अपरा क्या है, अपरा द्वारा स्रावित चार हार्मोन्स का वर्णन करें, तो आप क्या लिखोगे? अपरा अंतःस्रावी ऊतक या अंग होते हैं जो गर्भस्थ शिशु को जोड़ने में मदद करता है और भ्रूण को अपरा द्वारा माता से पोषण भी मिलता है। और अपरा द्वारा चार हार्मोन जो रिलीज होते हैं वो निम्नलिखित है। पहला होता है बेटा एस्ट्रोजन, ठीक है, प्रोजेस्टेरोन, मानव जरायुज गोनाडोट्रोपिन, रिलैक्सिन। ये सभी जो हार्मोन्स है ये अपरा के द्वारा रिलीज होता है और रिलीज होने की वजह से इसको हम आज अंतःस्रावी अंग या अंतःस्रावी ग्रंथि कहते हैं। क्या बोलते हैं? या तो हम अंतःस्रावी अंग कहते हैं और या तो हम इसको अंतःस्रावी ग्रंथि कहते हैं, ठीक है। चलो क्लियर हो गया बेटा, क्लियर हो गया। आगे चलते हैं। मादा जनन तंत्र के सुसज्जित आरेख का निरूपण करें। अब मादा जनन तंत्र के सुसज्जित, है ना, आरेख का निरूपण करें, यानी कि यहाँ पे आपको मादा जनन तंत्र के एकदम सिंपल से ना, एकदम क्लियर तरीके से क्या करने हैं, आपको डायग्राम बनाने हैं, ठीक है। तो आई होप कि आप सभी बच्चे डायग्राम को बना लोगे, कोई भी ऐसा बच्चा नहीं होगा जिसको कहीं पे भी दिक्कत होगी ये बनाने में, ठीक है। तो मादा जनन तंत्र की सुसज्जित आरेख का निरूपण करें। अब मादा जनन तंत्र के सुसज्जित आपको यहाँ पे बेटा वनली डायग्राम है ना, यहाँ पे सिर्फ आपको वनली डायग्राम बनाने हैं, आपने लिखने नहीं है, ठीक है। आपको सिर्फ यहाँ पे वनली क्या बनाने हैं, डायग्राम बनाने, इससे ज्यादा आपने नहीं करने, ठीक है। अब यहाँ पे आप क्या करोगे, मादा जनन तंत्र का डायग्राम बना दो, ठीक।
ठीक है, क्या कर दो? मादा जनन तंत्र के आपने डायग्राम बनाने हैं, ठीक। तो एक बटा सबसे अंदर की लेयर होती है, ठीक है। मादा जनन तंत्र के क्या बना दो? डायग्राम बना दो। अब आपसे यहाँ पे एक एक के बारे में पूछ रहा है कि एक एक के बारे में नेमिंग कर दो, ठीक है। देखो ये बेटा ये भाग जो हमारा है इसको हम कहते हैं अंडाशय। क्या बोलते हैं? अंडाशय कहते हैं। इस अंडाशय के अंदर क्या होते हैं? अंडाणु होते हैं, द्वितीयक अंडाणु, ठीक है। इसको हम झिलरी कहते हैं, ठीक है बच्चे, झिलरी। ये चौड़े भाग को कीपक, ठीक है, और इस भाग को तुम्बिका, ठीक है, इसको हम क्या कहते हैं? एम्पुला, एम्पुला, और इसको संकीर्णन पथ, संकीर्णन पथ कहते हैं, ठीक है। और पूरे को मिला के इन पूरे को यहाँ से यहाँ तक के जो भाग है इस भाग को हम कहते हैं अंडवाहिनी। क्या बोलते हैं? अंडवाहिनी, या इसको हम कहते हैं ओविडक्ट, ओविडक्ट या फैलोपियन नलिका, ठीक है, ओविडक्ट कहते हैं। और ओविडक्ट ना बोल के हम इसको क्या कहते हैं? फैलोपियन नलिका कहते हैं, ठीक है। इसके बाद बेटा यहाँ पे ये जो, आ, जो भाग होता है इस भाग को हम कहते हैं ग्रीवा नाल, ग्रीवा, गर्भाशय ग्रीवा, ठीक है, क्या बोलते हैं? गर्भाशय गर्भाशय ग्रीवा कहते हैं, ठीक है। फिर गर्भाशय ग्रीवा के बाद ये ग्रीवा हमारा होता है और लास्ट में जो भाग आता है इसको हम योनि कहते हैं, यानी कि वेजाइना कहते हैं, ठीक। इसके बाद इस गर्भाशय की चार परतें होती हैं और वो चार परतें कौन सी है? सबसे बाहरी का परिगर्भाशय, ठीक है, परिगर्भाशय होता है, ओके। उसके बाद मध्य गर्भाशय, मध्य गर्भाशय जहाँ पे भ्रूण का रोपण होगा और उसके अंत अंतः गर्भाशय, अंतः गर्भाशय, ठीक है, जो कि क्या करता है भाई, आर्तव चक्र के दौरान भी हेल्प करता है। क्या करेगा, जब आर्तव चक्र की क्रिया होती है तो उस आर्तव चक्र की क्रिया के दौरान भी ये हेल्प करता है। तो जब आपसे पूछा जाएगा कि मादा जनन तंत्र के सुसज्जित डायग्राम बनाओ, साथ साथ बच्चे यहाँ पे इसके अंदर क्या लगी होती है, सीलिया लगी होती है, क्योंकि इसके पास ऐसा कोई भी पार्ट्स तो नहीं है इस इस क्योंकि देखो जो एक होता है वो नॉन मोटाइल होता है। जो हमारा अंडाणु है, अंडाणु क्या है, नॉन मोटाइल, उसके पास कोई भी ऐसा ऑर्गन नहीं है, कोई भी ऐसा हाथ पैर नहीं है कि जिसके हेल्प से वो चला चल सके, है ना, चल के वो एक स्थान से दूसरे स्थान तक जा सके, ठीक है। तो ऐसा तो इसके पास कोई ऑर्गन है नहीं, तो ऑर्गन है नहीं तो इसमें कुछ तो ऐसा विशेष अंग चाहिए। तो जो हमारी अंड वाहिनी होती है ना, जो कीपक हो गया, इन्फंडिबुलम हो गया या जो फिम्ब्री हो गया, वहां पे सीलिया लगे होते हैं। और जब आर्तव चक्र का चौदहवां दिन ना, जब कहते हैं अंडोत्सर्ग, ओवुलेशन का टाइम होता है, ओवुलेशन के पीरियड्स में ये जो अंडाशय से अंडाणु कहाँ चले जाते हैं, एम्पुला में चले जाते हैं। और उसी टाइम अगर सेक्सुअल इंटरकोर्स की क्रिया हुई तो क्या हो जाता है, अंडाणु शुक्राणु का मिलन यानी निषेचन की क्रिया। और जब निषेचन क्रिया हो जाती है तो एक नए शिशु का क्या हो जाता है, निर्माण की क्रिया होती है, ठीक है। तो जब आपसे पूछा जाएगा मादा के जनन तंत्र के सुसज्जित आरेख का निरूपण करें, यानी कि ये आपने डायग्राम बना देनी है। हाँ, अब यही चीज आपसे लांग में क्या पूछेगा कि मादा जनन तंत्र का सचित वर्णन करो। अब यहाँ पे जितने भी आपने एक एक नेमिंग लिखा है कि योनि का कार्य क्या है, गर्भाशय ग्रीवा का कार्य क्या है, अंडाशय में क्या हो रहे हैं, अंडवाहिनी में क्या हो रहे हैं, गर्भाशय में क्या हो रहे हैं, यानी जितने भी आपको यहाँ पे पार्ट्स दिख रहे हैं हर एक पार्ट्स के बारे में आपको बताने हैं। बताने के साथ साथ आपको क्या करने बच्चे, लिखने भी है, ठीक है। इतनी बात क्लियर। चलिए आगे चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ फटाफट। शुक्राणु में कैप्टिकेशन क्या है, बताओ, कोई बच्चा बता सकता है? कोई भी एनीवन, कोई भी बच्चा इस क्वेश्चन का आंसर दे, दे सकता है कि शुक्राणु के अंदर, शुक्राणु के अंदर ये कौन सी क्रिया है और इसको हम क्या कहते हैं? ये जो क्रिया हो रही है इस क्रिया को हम क्या कहते हैं? कोई भी ऐसा बच्चा जो इस क्वेश्चन का आंसर दे सकता है भाई, हाँ या ना? कोई भी एनीवन?
ठीक है, देखो शुक्राणु में कैप्सिटेशन क्या है, है ना। अब यहाँ से आपसे ये पूछा, देखो होता है क्या बेटा इसमें कि यह शुक्राणु को सक्रियता प्रदान करने की क्रिया है। ये जो हम कैप्सिटेशन कह रहे हैं बेटा ना, ये शुक्राणु को सक्रियता प्रदान करने की क्रिया। देखो अगर शुक्राणु को निषेचित करना है, उसको एक अच्छे से माध्यम में रहना है ना, उसको ठीक ठाक से रहना है, तो उनमें सक्रियता होनी जरूरी है। क्या होना जरूरी है? इनके अंदर सक्रियता होनी जरूरी है। तो क्या लिखोगे बच्चे कि यह शुक्र, शुक्राणु को सक्रियता प्रदान करने की क्रिया है जिससे शुक्राणु द्वारा अंडे का निषेचन हो सके। ठीक है, क्या लिखोगे? यह शुक्राणु को, आंसर, यह शुक्राणु को, शुक्राणु को सक्रियता, सक्रियता प्रदान करने की, प्रदान करने की, सक्रियता प्रदान करने की प्रक्रिया है। सक्रियता, सक्रियता प्रदान करने की क्रिया है जिसमें, जिससे शुक्राणु का अंडाणु से, जिससे शुक्राणु का अंडाणु से, अंडाणु से निषेचन हो सके। ठीक है, जिससे क्या, देखो इनमें सक्रियता प्रदान करने की क्रिया होती है, है ना। ये क्या होगा कि जो एक्रोसोम की परत होती है, ठीक है, ठीक है, तो ये शुक्राणु को सक्रियता प्रदान करने की क्रिया है जिससे शुक्राणु का अंडाणु से निषेचन हो सके। ठीक है, जिससे क्या हो सके, शुक्राणु का अंडाणु से क्या हो सके भाई, निषेचन हो सके। इसके लिए शुक्राणु के एक्रोसोमल सतह पर मौजूद डीकैप्सिटेशन कारक को हटाया जाता है। ठीक है, तो क्या होगा भाई, इसके लिए क्या लिखोगे आगे, इसके लिए शुक्राणु के एक्रोसोमल सतह पर, ठीक है, इसके लिए, इसके लिए शुक्राणु के, शुक्राणु के एक्रोजोमल परत को परत को हटाया जाता है, परत को हटाया जाता है। ठीक है, इसके लिए क्या होता है, शुक्राणु के एक्रोजोमल परत को, ठीक है, एक्रोजोमल परत को, ठीक है, एक्रोजोमल सतह पर मौजूद, ठीक है, एक्रोजोमल सतह पर मौजूद, भाई मिस्टेक हो गया, तो एक्रोजोमल सतह पर मौजूद, एक्रोजोमल सतह पर, सतह पर मौजूद, ठीक है, मौजूद डी कैप्टिसी, डी कैप्सिटेशन, डी कैप्सिटेशन, ठीक है, डी कैप्सिटेशन को हटाया जाता है। ठीक, क्लियर इतनी बात? तो यही होता है बेटा शुक्राणु में कैप्सिटेशन क्या है, तो क्या लिखोगे, यह शुक्राणु को सक्रियता प्रदान करने की क्रिया है जिससे शुक्राणु को अंडाणु से निषेचन हो सके। यानी कि बेटा क्या होगा, जो शुक्राणु का एक्रोजोमल सतह होता है उस पर डीकैप्सिटेशन की लेयर होती है, उसे लेयर को हटाया जाता है। लेयर को हटाने का उद्देश्य होता है सिर्फ कि शुक्राणु और अंडाणु का क्या हो सके, निषेचन हो सके। जब शुक्राणु और अंडाणु का निषेचन होगा तब एक नई संतति का क्या हो जाएगा बच्चे, विकास हो जाएगा। ठीक है, तो सभी बच्चे फटाफट नोट कर लो, फिर आगे के क्वेश्चन की तरफ हम लोग चलते हैं। ठीक है, ज्यादा लंबी क्लास नहीं होगी बेटा, एक घंटे के अंदर की क्लास होगी, इसलिए घबराना नहीं है, बातें नहीं करनी है और अच्छे से क्लास पे ध्यान देनी है, ये मेरी आपसे रिक्वेस्ट है। ओके, चलिए क्लियर है बच्चे, चलो आगे चलते हैं। ओके, हो गया भाई, ठीक है। तो बेटा ये ऐसे क्वेश्चन आपके जो मैं आपको आज की क्लास के जो क्वेश्चन करवा रही हूँ, ये बेटा ऐसे क्वेश्चन हैं जो कि आपके बोर्ड एग्जाम में प्रीवियस ईयर में पूछे गए हैं, है ना। नहीं होगा मतलब ट्रस्ट नहीं होगा कि मैम कहाँ से उठा के लेके आ रही है। वैसे तो बेटा यहाँ पे जो भी आपके क्वेश्चन करवाए जाते हैं या जो भी आपके सिलेबस चलते हैं वो आपके एनसीईआरटी चलते हैं, है ना। तो पहला ही सवाल होता है सभी बच्चे का, मैम मेरे लिए है कि नहीं। ये सबसे बड़ा एक सवाल है बच्चों का कि क्या मैं पढ़ सकता हूँ, मेरे लिए है कि नहीं है। तो मैं हमेशा कहती हूँ कि इस चैनल पे, है ना, Alpha Institute पे जो भी आपके सब्जेक्ट चलते हैं बेटा, आपकी एनसीईआरटी चलाई जाती है, तो इसमें आपने टेंशन नहीं लेने, है ना, है कि नहीं है, काम करेगा कि नहीं करना है। हाँ, बस आपने क्या करने हैं, पढ़-, पढ़ते जाने हैं। ठीक, चलो निम्नलिखित को परिभाषित करें। अब यहाँ पे निम्नलिखित को परिभाषित करें, यानी जेड आई एफ टी क्या है, आई सी एस आई क्या है, आई वी एफ क्या है। तो निम्नलिखित को परिभाषित करें, यानी कि जिफ्ट किसे कहते हैं, आई सी एस आई किसे कहते हैं और आई वी एफ किसे कहते हैं। तो देखो अगर हम इस चीज को चलो सॉल्व करते हैं बेटा, सबसे पहले हम बात किसकी करते हैं, किसकी करेंगे, सबसे पहले एक एक का हम फुल, फुल नेम जान लेते हैं। देखो पहला आपका क्या है, जेड आई एफ टी, क्या है, जेड आई एफ टी। इसका जो फुल फॉर्म होता है हम कहते हैं जाइगोट, ठीक है, zygote intra, intra fallopian, intra fallopian transfer, zygote intrafallopian transfer, क्या कहते हैं, जाइगोट इंट्राफैलोपियन ट्रांसफर, ठीक है। तो क्या बोलते हैं, जाइगोट इंट्राफैलोपियन ट्रांसफर, यानी इसको हम क्या कहते हैं बेटा कि अंतः, ठीक है, अंतः युग्मनज या युग्मनज अंतः फैलोपियन स्थानांतरण, ठीक है। तो ये सभी बेटा आपके फुल फॉर्म होते हैं जो कि आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं, है ना, क्या होते हैं आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं, ठीक, ठीक है। चलो ठीक है, क्या बोलेंगे भाई, युग्मनज का, ठीक है, अंतः फैलोपियन ट्रांसफर, यानी कि, अ, युग्मनज अंतः अंडवाहिनी स्थानांतरण, ये आपका हिंदी नेम हो जाएगा। अब जेड आई एफ टी में होता क्या है, पहले इस चीज को हम ध्यान देखते हैं बेटा। ये जो आपकी पूरी क्रि-, क्रियाएं हैं, है ना, आप इसका भी फुल फॉर्म पहले लिख लेते हैं, आई सी एस आई, फिर एक एक करके मैं बताऊंगी। आई सी एस आई का फुल फॉर्म बेटा होता है कि, ठीक है, आई सी एस आई का जो फुल फॉर्म होता है इसे हम कहते हैं इंट्रा, ठीक है, इंट्रा साइटोप्लाज्मिक स्पर्म इंजेक्शन। क्या, इंट्रा साइटोप्लाज्मिक, स्पर्म इंजेक्शन, क्या लिखोगे, intra cytoplasmic, intra cyto, cytoplasmic, cytoplasmic sperm injection, sperm injection, ये इसका क्या होते हैं बच्चे, फुल फॉर्म होते हैं, ठीक है। चलो, और एक दूसरा हमारा क्या है, आईवीएफ, इसको हम कहते हैं इन विट्रो फर्टिलाइजेशन। क्या बोलते हैं, in vitro fertilization, in vitro fertilization, फर्टिलाइजेशन, फर्टिलाइजेशन। ओके, चलो अब एक एक करके जानते हैं बेटा कि इन सभी की जो क्रियाएं हैं ये किसके लिए यूज होती है। सबसे पहले हम बात किसकी करते हैं, जेड आई एफ टी की। किसकी बात करेंगे हम? सबसे पहले बात करेंगे जेड आई एफ टी की। किसकी? जेड आई एफ टी को बात करेंगे कि ये जेड आई एफ टी होते क्या है, है ना। पहला क्या है, जेड आई एफ टी, ठीक है, जेड आई एफ टी। देखो आप क्या लिखोगे बेटा कि इसे, इसे जाइगोट इंट्राफैलोपियन ट्रांसफर कहते हैं। क्या लिखोगे? इसे जाइगोट इंट्राफैलोपियन, ठीक है, इसे जाइगोट इंट्रा फैलोपियन, फैलोपियन ट्रांसफर, ट्रांसफर कहते हैं, ठीक है। इसे जाइगोट इंट्राफैलोपियन ट्रांसफर कहते हैं। क्या बोलते हैं इसे? जाइगोट इंट्राफैलोपियन ट्रांसफर। क्या बोलेंगे बच्चे? जाइगोट इंट्राफैलोपियन ट्रांसफर कहते हैं, ठीक है, ओके। इसमें आठ कोष की अवस्था तक के भ्रूण को फैलोपियन ट्यूब में सीधे स्थानांतरित किया जाता है। आगे क्या लिखोगे? इसमें, इसमें आठ कोष की, ठीक है, इसमें आठ कोशिकीय अवस्था वाले, ठीक है, आठ कोष की अवस्था वाले भ्रूण को, ठीक है, अवस्था वाले भ्रूण को फैलोपियन नलिका में, कहाँ पे? फैलोपियन नलिका में, ठीक है, फैलोपियन नलिका में, नलिका में स्थानांतरण किया जाता है या स्थानांतरित, या स्थानांतरित किया जाता है, किया जाता है। इसका मतलब क्या हुआ बेटा? जेड आई एफ टी में होता क्या है, इस चीज को ध्यान दो। यानी कि ऐसी महिला के लिए ये, ये सभी जो आपकी विधियां हैं, है ना, ये जो सभी जो मेथड है, ये एक बंद स्त्री के लिए ना, जिसको हम कहते हैं बांझपन या बंध, है ना, जो इनफर्टिलिटी को दूर करने के लिए, यानी ऐसे दंपति, और ये जो इनफर्टिलिटी दूर की जाती है महिलाओं में यूज होती है, यानी एक ऐसी महिला होगी जिसमें अंडाणु बन रहा है, जिस जो बच्चे को पाल सकते हैं, यानी कि नौ मंथ जो कहते हैं कि बच्चे का पालन पोषण होता है, तो ये नौ मंथ तक क्या करेगी, बच्चे को पाल सकती है, पालने में कोई भी प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन ये निषेचन के योग्य वातावरण को नहीं दे सकती। तो इस कंडीशन में क्या किया जाता है कि उस महिला के अंडाणु को लिया जाता है, उसके हस्बैंड के शुक्राणु को लैब में, ये क्रिया कहाँ की जाती है बच्चे, लैब में की जाती है। लैब में अंडाणु शुक्राणु का संलयन किया जाता है, जायगोट बनता है और आठ कोष की अवस्था वाला जो भ्रूण होता है इसको फैलोपियन नलिका में स्थानांतरित कर दिया जाता है, जिससे कि इसके आगे का विदलन हो सके। जब आगे का विदलन होगा तो क्या बनेगा, भ्रूण बनेगा, भ्रूण रोपित हो जाएगा और एक शिशु का जन्म होगा। तो ये होता है बेटा जेड आई एफ टी. क्या होता है, इस क्रिया को हम कहते हैं जेड आई एफ टी कहते हैं। अब दूसरी हमारी क्रिया होती है आई सी एस आई, जिसको हम इंट्रा साइटोप्लाज्मिक स्पर्म इंजेक्शन यानी कि अंतःकोशिकीय शुक्राणु निक्षेपण कहते हैं। ठीक है, तो अगली हेडिंग हम क्या डालेंगे, आई सी एस आई. ठीक है, दूसरी हेडिंग हमारी क्या है बच्चे, दूसरा क्या है, I C S I, I C S I. तो इसमें क्या लिखोगे, इसे अंतःकोशिकीय शुक्राणु निक्षेपण कहते हैं। क्या लिखोगे, इसे अंतःकोशिकीय, इसे अंतःकोशिकीय अंतःकोशिकीय शुक्राणु शुक्राणु निक्षेपण कहते हैं, निक्षेपण कहते हैं। ठीक है, क्या कहते हैं, निक्षेपण कहते हैं। इसे क्या कहते हैं, अंतःकोशिकीय शुक्राणु निक्षेपण या इंट्रासाइटोप्लाज्मिक स्पर्म इंजेक्शन कहते हैं। ठीक है, ठीक है, इस तकनीक द्वारा शुक्राणु को सीधे अंडाणु में अंतःक्षेपित किया जाता है। ठीक है, आगे क्या लिखोगे, इस तकनीक द्वारा, इस तकनीक द्वारा शुक्राणु को, शुक्राणु को अंडाणु में अंडाणु में सीधे अंतःक्षेपित किया जाता है, सीधे अंतः क्षेपित किया जाता है, यानी कि अंतः क्षेपित किया जाता है, किया जाता है। यानी इस विधि का यूज ऐसे पुरुष के लिए किया जाता है जो पुरुष क्या है, बंद है, यानी कहीं न कहीं उसकी दिक्कत है। मतलब दिक्कत क्या होगी, या तो उस पुरुष में स्पर्म काउंट कम हो, है ना, जो स्पर्म की संख्या होगी वो स्पर्म की संख्या की कमी हो, या शुक्राणु अनियमित आकार का है, है ना, या तो उसमें संख्या की कमी हो, है ना, स्पर्म काउंट कम हो, या वो असक्षम है, या उसका क्या है बेटा, या उस पुरुष में ऐसी दिक्कत है कि वो अनियमित आकार का है, या तो उनमें शुक्राणु नहीं बन रहे हैं। इस कंडीशन में या तो दाता पुरुष का ले लिया जाए या तो उसी पुरुष का शुक्राणु को सीधे लिया जाता है, लैब में ही अंडाणु में अंतःक्षेपित कर दिया जाता है। तो इस क्रिया को हम कहते हैं आईसीएसआई, यानी कि जो जेड आई एफ टी है ये जो यूज हो रहा है एक पुरुष के लिए हो रहा है, ठीक है। और इसके बाद जो आईसीएसआई है ये जो यूज हो रहा है एक पुरुष के लिए आईसीएसआई और जेड आई एफ टी एक महिला के लिए यूज हो रहा है, ठीक है, ठीक है। चलो इतनी बात क्लियर हो गई। एक अगला जो आता है बेटा, अगला क्या है, अगला हमारा है, यहाँ पे हमने क्या लिखा बेटा, इन विट्रो नहीं होगा, यहाँ पे वीवो होगा, यहाँ पे इन वीवो, इन वीवो, ठीक है। तो अगली हेडिंग क्या है, अगली हेडिंग हम डालेंगे आईवीएफ, ठीक है। अगली हेडिंग क्या, आईवीएफ, आईवीएफ। अब ये आईवीएफ किसे कहते हैं बेटा, इन कहते, इसे हम कहते हैं इन वीवो, ठीक है, in vivo fertilization, fertilization, in vivo fertilization, यानी कि क्या बोलोगे, इसे जीवे निषेचन कहते हैं, इसे जीवे निषेचन, जीवे निषेचन कहते हैं, ठीक है, इसे जीवे निषेचन कहते हैं। क्या लिखोगे इन वीवो फर्टिलाइजेशन को, कि इसे हम जीवे निषेचन कहते हैं। क्या बोलेंगे भाई, इसे हम जीवे निषेचन कहते हैं। इस तकनीक द्वारा स्त्री के भीतर ही युग्मकों का संलयन बनने, युग्मकों का संलयन से बनने वाले भ्रूणों का स्थानांतरण के लिए प्रयोग किया जाता है, ठीक है। क्या लिखोगे, इस तकनीक द्वारा स्त्री के, ठीक है, इस तकनीक द्वारा, इस तकनीक द्वारा स्त्री के द्वारा स्त्री के भीतर, स्त्री के भीतर, ठीक है, क्या है, स्त्री के भीतर ही युग्मकों के, स्त्री के भीतर ही युग्मकों के संलयन से बनने वाले भ्रूणों को, ठीक है, भीतर ही युग्मकों के, युग्मकों के संलयन से, संलयन से बनने वाले, बनने वाले भ्रूणों का ही, बनने वाले भ्रूणों का स्थानांतरण के लिए, स्थानांतरण के लिए, ठीक है, किसके लिए, स्थानांतरण के लिए प्रयोग में लाया जाता है, ठीक है, किसके लिए बेटा, स्थानांतरण के लिए, स्थानांतरण के लिए प्रयोग में, प्रयोग में लाया जाता है, लाया जाता है, ठीक है। इसे हम कहते हैं बेटा आई वी एफ यानी जीवी निषेचन। देखो ये जो बेटा इनफर्टिलिटी को दूर करने के लिए ना, बंध्यता को दूर करने के लिए दो तकनीक, दो विधि का यूज होता है, एक जीवी निषेचन, एक अंतःपात्र निषेचन। जीवी निषेचन का मतलब हो रहा है कि मान लो पुरुष में स्पर्म काउंट कम है या महिला में अंडाणु नहीं बन रहे हैं तो उसके शरीर के बाहर ही, जैसे हम इसके एग्जाम्पल अगर हम बात करें तो इसके एग्जाम्पल में आप हमेशा याद रखना बेटा क्या, एक तो हो जाएगा Z G I F T. G I F T का फुल फॉर्म क्या होता है, गैमेट इंट्राफैलोपियन ट्रांसफर, यानी युग्मक का अंडवा, युग्मक, युग्मक का अंत अंडवाणी स्थानांतरण, ठीक है, यानी कि ये ऐसी महिला के लिए बेटा की जाएगा, किया जाएगा जिस महिला में अंडाणु नहीं बन रहा है, तो इस कंडीशन में किसी दाता महिला से अंडाणु को लिया जाएगा और उसके पुरुष साथी में, यानी उसके पुरुष साथ, उसके महिला के, उसी महिला के अंडाशय में डाल दिया जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन बेटा कि टेस्ट ट्यूब बेबी किसे कहते हैं? बेटा सारे इंपॉर्टेंट है, सारे क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, ध्यान देना। आपके बोर्ड एग्जाम के लिए सभी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, तो ये दिमाग में मत लाना कि क्या मेरे लिए है कि नहीं है, ये दिमाग में लाना है आपने कि ये आपके बोर्ड एग्जाम के लिए प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है, ये पूछे गए हैं। बेटा टेस्ट ट्यूब बेबी किसे कहते हैं?
टेस्ट ट्यूब बेबी किसे कहते हैं बेटा? ये जो टेस्ट ट्यूब बेबी है ये पात्र निषेचन का एक उदाहरण है। क्या है? जो हमारा पात्र निषेचन है, तो ये जो टेस्ट ट्यूब बेबी है ये पात्र निषेचन का एक उदाहरण है, ठीक है। इसमें अंडे को शरीर से बाहर, ठीक है, शरीर के बाहर होता है, ठीक है। इसमें अंडे का निषेचन जो होता है वो शरीर के बाहर होता है। फिर जायगोट को आठ कोष के आठ कोष के भ्रूण तक विकसित, ठीक है, विकसित कर माता के शरीर में फैलोपियन ट्यूब, ठीक है, मा, मा, माता के शरीर में फैलोपियन ट्यूब में प्रवेश कराया जाता है, जहां भ्रूण का आगे के लिए क्या हो जाता है बेटा, विकास होता है, ठीक है, ठीक है। टेस्ट ट्यूब बेबी, देखो आप क्या लिखोगे बेटा कि टेस्ट ट्यूब बेबी पात्र निषेचन का एक उदाहरण है, ठीक है। क्या लिखोगे? Test tube baby, test tube baby पात्र निषेचन का, पात्र निषेचन का एक उदाहरण है, ठीक है। टेस्ट ट्यूब बेबी पात्र निषेचन का एक उदाहरण है, ठीक है। ये जो टेस्ट ट्यूब बेबी है ये क्या है? पात्र निषेचन का एक उदाहरण है, ठीक है। इसमें अंडे का निषेचन शरीर के बाहर होता है, ठीक है। इसमें अंडे का निषेचन, इसमें अंडे का, अंडे का निषेचन शरीर के, शरीर के बाहर, बाहर होता है। इसमें अंडे का निषेचन क्या होता है बेटा? शरीर के बाहर होता है, ठीक है, ठीक है। फिर जायगोट के, फिर जायगोट को आठ कोष की भ्रूण तक विकसित कर माता के शरीर में, ठीक है। फिर जायगोट को, फिर जायगोट को आठ कोष की, आठ कोष की, आठ कोशिकीय भ्रूण तक, आठ कोश के भ्रूण तक विकसित करके, विकसित करके ठीक है, माता के माता के फैलोपियन फैलोपियन ट्यूब में ट्यूब में ट्रांसफ़र ट्रांसफ़र यानी स्थानांतरित कर दिया जाता है। ट्रांसफ़र कर दिया जाता है, ठीक है। इसे इसे जेड आई एफ टी कहते हैं, इसे जेड आई एफ टी कहते हैं, ठीक है, क्लियर बात, ठीक है, इसे जेड आई एफ टी कहते हैं। यदि भ्रूण का विकास आठ कोशिकी से अधिक होता है तब इसे सीधे गर्भाशय में प्रतिस्थापित किया जाता है, ठीक है। और यदि यदि भ्रूण का विकास भ्रूण का विकास आठ कोशिकी से आठ कोशिकीय आठ कोशिकी भ्रूण से अधिक होता है, आठ कोशिकी भ्रूण से अधिक होता है, ठीक है, अधिक होता है तो तो इसे सीधे ही इसे सीधे ही गर्भाशय में सीधे ही गर्भाशय में प्रतिस्थापित, क्या? प्रतिस्थापित कर दिया जाता है, ठीक है, गर्भाशय में ही प्रतिस्थापित किया जाता है, ठीक है। पहले ध्यान दो बेटा, क्या बोल रहा है कि टेस्ट ट्यूब बेबी में पात्र निषेचन का एक उदाहरण है। ये जो टेस्ट ट्यूब बेबी है ये क्या एक पात्र निषेचन का एक उदाहरण है। इसमें अंडे का निषेचन शरीर के बाहर होता है ना, जो अंडाणु होगा उसका जो निषेचन क्रिया होगी वो शरीर के बाहर होता है। और फिर इसको आठ कोष के ना, जायगोट को आठ कोष की अवस्था वाले को हम क्या कर देंगे, फैलोपियन नलिका में ट्रांसफर कर देते हैं। तो इस तकनीक को हम कहते हैं जेड आई एफ टी यानी जायगोट इंट्राफैलोपियन ट्रांसफर। क्या कहते हैं, जायगोट इंट्राफैलोपियन ट्रांसफर। अब यदि अगर क्या करें बेटा, इस ये जो जायगोट इसको आठ कोशिका वाले अवस्था को सीधे गर्भाशय में क्या कर दे, प्रतिस्थापित कर दे, है ना, प्रतिस्थापित कर दिया जाता है, तो उसे हम कहते हैं इंट्रा यूटेराइन ट्रांसफर कहते हैं, ठीक है, प्रतिस्थापित कर दिया जाता है, ठीक है। क्या किया जाएगा, प्रतिस्थापित कर दिया जाता है, प्रतिस्थापित कर दिया जाता है, जाता है तो इसे तो इसे I U T I U T यानी कि intra intra uterine intra uterine ठीक है, ट्रांसफ़र ट्रांसफ़र, ठीक है, ट्रांसफ़र कहते हैं, ट्रांसफ़र कहते हैं, ठीक है, ओके। सबसे पहले test tube baby Louise Joy Brown में इंग्लैंड में पैदा हुई, ठीक है। सबसे पहला, पहले टेस्ट ट्यूब बेबी, सबसे पहली test tube baby tube baby Louise Joy, Louise, ठीक है, Louise Joy Brown, Joy Brown, ठीक है, लुईस जॉय ब्राउन 1978 में इंग्लैंड में पैदा हुई थी, ठीक है। लुईस जॉय ब्राउन 1978 में, ठीक है, 1978 में इंग्लैंड में, इंग्लैंड में पैदा, पैदा हुई थी। क्या हुआ था बेटा, कहाँ पे पैदा हुई थी? इंग्लैंड में पैदा हुई थी, ठीक है। जबकि भारत में सबसे पहला टेस्ट बेबी कुमहर्षा 1986 में मुंबई में पैदा हुई थी, ठीक है। जबकि भारत में सबसे, ठीक, जबकि भारत में सबसे पहली test tube baby, test tube baby 1986 में, ठीक है, 1986 में, 1986 में कुमहर्षा मुंबई में पैदा हुई थी, ठीक है। कुमहर्षा, कुम हर्षा मुंबई में, मुंबई तो मुंबई में पैदा हुई थी। यानी ये होता क्या है बेटा, इस चीज को समझ लो। इनमें होता क्या है, अगर कोई भी महिला है उसके या तो वो निषेचन के योग्य वातावरण नहीं दे पा रही है, या तो वो गर्भाशय में, गर्भाशय ठीक है लेकिन वो क्लीवेज नहीं हो सकता। इस कंडीशन में क्या किया जाता है कि महिला के अंडाणु को लैब में, है ना, एक टेस्ट ट्यूब लिया जाता है, उस टेस्ट ट्यूब में अंडाणु को डाला जाता है, साथ साथ उसके पुरुष का जो हस्बैंड होता है उसके शुक्राणु को डाला जाता है, डायरेक्ट निषेचित किया जाता है, फिर जायगोट से आठ कोष की अवस्था या आठ कोष की से अधिक अवस्था तक या तो उसके अंडवाहिनी में या तो उसके गर्भाशय में रोपित कर दिया जाता है। और जब रोपित करने के बाद एक बेबी का, एक स्वच्छ बेबी का जन्म होता है। इसी कंडीशन को हम कहते हैं टेस्ट ट्यूब बेबी। और सबसे पहले लुइस जॉय ब्राउन ने उन्नीस सौ अठहत्तर में इंग्लैंड में पैदा हुई थी और भारत में सबसे पहले कुम हर्षा पैदा हुई थी, वो 1986 में हुई थी। तो ये आप याद रखना, ठीक है, ये आपने बिल्कुल अच्छे तरीके से याद रखनी है। ओके, क्लियर। और उम्मीद है बेटा कि आपको हर एक पॉइंट, हर एक टॉपिक बहुत अच्छी तरीके से समझ में आ रही होगी, क्योंकि बहुत ज़्यादा कुछ टफ नहीं है, एकदम इजी सा है, एकदम इजी है। अगला क्वेश्चन, टर्नर सिंड्रोम किसे कहते हैं? टर्नर सिंड्रोम किसे, क्या सिंड्रोम क्या है? टर्नर सिंड्रोम क्या है? क्या कोई बच्चा बता सकता है कि ये सिंड्रोम क्या होता है? बेटा सिंड्रोम का मतलब समझना आपने कि एक तो एक आपको होमवर्क मैं दूँगी। टर्नर सिंड्रोम का बेटा मतलब आपने समझना है कि टर्नर सिंड्रोम होता है क्या है। देखो बेटा आप सभी को पता है कि जो मानव है, है ना, ये जो मानव है, मानव में जो गुणसूत्र है, मानव है और मानव में जो गुणसूत्र की संख्या है वो कितनी होती है? संख्या जो होती है वो होती है बेटा 46 होती है, है ना, यही होती है, कितनी होती है? 46 होती है, ठीक है। अब इनमें होता है क्या, ये जो टर्नर सिंड्रोम बेटा किसमें पाया जाता है? फीमेल में होता है। ये दिक्कत किसमें होती है बेटा? फीमेल में होती है। फीमेल मतलब मादा में होती है। मादा में दिक्कत क्या होती है कि इनका जो नंबर ऑफ क्रोमोसोम है ना, एक जो गुणसूत्र होता है नहीं, मान लो यहाँ पे, यहाँ पे बेटा टू एन माइनस वन हो जाता है, यानी कि इनमें क्या हो जाएगा बच्चे ना, इनमें क्या हो जाता है, अगर 46 है तो इनमें एक की कमी बराबर कितना 45 हो जाता है। यानी कि टर्नर सिंड्रोम में जो नंबर ऑफ क्रोमोसोम होते हैं, गुणसूत्र की जो संख्या होती है वो कितनी हो जाती है, 45 हो जाती है। अब इनमें क्या होगा, ये पाया जाता है महिला में। अब इस महिला में क्या होगा कि इनका जो अंडाशय होगा, ठीक है, जो उनका इस महिला का जो अंडाशय होगा वो अल्प विकसित होगा। क्या होगा? अल्प विकसित होगा। जब बेटा अल्प विकसित होगा तो जब ये अल्प विकसित है तो ये अंडाणु का निर्माण नहीं कर सकते, अल्प विकसित है, अल्प विकसित अंडाणु नहीं बनेगा। जब अंडाणु नहीं बनेगा तो इसको हम क्या कहेंगे? बांझपन कहेंगे। क्या बोलेंगे बच्चे? बांझपन कहते हैं। तो ये जो दिक्कत है, ये जो प्रॉब्लम है, ये किसमें पाई जाती है? महिला में। क्या लिखोगे बेटा कि जब मनुष्य के द्विगुणित क्रोमोसोम में से एक की कमी हो जाती है, जब मानव का जो द्विगुणित क्रोमोसोम है और उस गुणसूत्र में एक गुणसूत्र की क्या हो जाए, कमी हो जाए, ठीक है, तो एक गुणसूत्र की जब कमी हो जाती है तो इससे सिंड्रोम उत्पन्न होता है और इस प्रकार का यह मोनोसोमी की उदाहरण है और इस क्रोमोसोम की संख्या में मानव शरीर में 45 रह जाती है, ठीक है। और यह जो संलक्षण है ये नारियों में पाया जाता है, ठीक है। अब इनमें साथ साथ बेटा क्या होता है ना, इनके जो द्वितीयक लैंगिक लक्षण होते हैं ना पूरी तरीके से विकसित नहीं हो पाते। जो द्वितीयक लैंगिक लक्षण होते हैं वो भी नहीं विकसित हो पाते। साथ साथ इनका जो अंडाशय होता है अंडाशय भी नहीं विकसित हो पाता है। तो इसी प्रकार की सिंड्रोम को हम कहते हैं टर्नर सिंड्रोम कहते हैं, ठीक है। और ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन में पूछा जाता है कि टर्नर सिंड्रोम में गुणसूत्रों की संख्या कितनी होती है, ध्यान देना, आप बताओगे कितनी, 45 होती है, क्योंकि यहाँ पे एक की कमी हो जाती है, ठीक। नेक्स्ट, हीमोफीलिया पर नोट लिखे, हीमोफीलिया पर नोट लिखे बेटा, हीमोफीलिया है ना, ये हीमोफीलिया क्या है, ध्यान देना बेटा, ये जो हीमोफीलिया हमारी क्या है, एक आनुवंशिक बीमारी है ना। एक आनुवंशिक बीमारी का मतलब एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में जाता है, ठीक है। तो हीमोफीलिया पे नोट लिखे, हीमोफीलिया क्या है बताओ, हीमोफीलिया क्या है, कोई बच्चा बता सकता है कि हीमोफीलिया किसे कहते हैं? देखो हीमोफीलिया को, इसे हम ब्लीडर्स रोग भी कहते हैं, है ना। हीमोफीलिया है, इस हीमोफीलिया को हम क्या कहते हैं, इसे ब्लीडर्स, ठीक है, ब्लीडर्स रोग भी, ब्लीडर्स रोग भी कहते हैं। क्या कहते हैं इसे हम ब्लीडर्स रोग भी कहते हैं। क्या बोलते हैं बच्चे, इसे हम ब्लीडर्स रोग भी कहते हैं, ठीक है। यह यौन संलग्न अप्रभावी विकार है, ठीक है। यह यौन संलग्न, ठीक है, यह यौन संलग्न संलग्न अप्रभावी, ठीक है, क्या है, अप्रभावी विकार है, अप्रभावी क्या है बच्चे? ये अप्रभावी विकार है, ठीक है। ऐसे व्यक्ति से निकला रक्त थक्का बनने में असमर्थ होता है। साथ साथ ऐसे व्यक्ति से, ठीक है, ऐसे व्यक्ति से, व्यक्ति से निकला रक्त, निकला रक्त थक्का बनने में, थक्का बनने में असमर्थ होता है, असमर्थ होता है। यानी मानो बात अगर कोई भी व्यक्ति है जिसमें ब्लड का क्लॉटिंग नहीं हो रहा ना, किसी भी कारणवश उसको चोट लगे, उसका ब्लड में क्या हो रहा है, जो ब्लड है उसका स्राव नहीं रुक रहा है, ठीक है, असमर्थ होता है, तो ऐसे व्यक्ति रक्त की कमी से मर सकता है, ठीक है। तो ऐसे व्यक्ति, तो ऐसे व्यक्ति रक्त की कमी से, व्यक्ति रक्त की कमी से, कमी से मर सकता है, मर सकता है, ठीक है। और हीमोफीलिया का, ठीक है, हीमोफीलिक जीन दसवें गुणसूत्र पर मौजूद होता है, ठीक है। आगे क्या लिखोगे? Haemophilic gene, haemophilic gene, gene दसवें गुणसूत्र पे, जीन दसवें, दसवें गुणसूत्र पे मौजूद, मौजूद होते हैं। यानी देखो ये ब्लडर्स रोग भी है, है ना, इसे हम क्या कहते हैं, हीमोफीलिया को हम इसे ब्लडर्स रोग भी कहते हैं। यह यौन संलग्न अप्रभावी विकार, यानी कि अप्रभावी, प्रभावी विकार नहीं है, हाँ नहीं, ये क्या होते बेटा, अप्रभावी विकार है। और ऐसे व्यक्ति से जो निकला रक्त होता वो थक्का बनने में असमर्थ होता है। यानी ऐसे कोई एक ऐसा व्यक्ति जो हीमोफीलिया से ग्रसित है और इसको किसी भी कारणवश क्या लग गई, चोट लग गई, चोट लग गई, ठीक है, अब वो ब्लड निकल रहा है, ब्लड निकल रहा है, ब्लड का क्लॉटिंग नहीं हो रहा। जब ब्लड का क्लॉटिंग नहीं होगा तो उस व्यक्ति की ब्लड की कमी से क्या हो जाती है बेटा, डेथ हो जाती है, यानी कि वो बंदा क्या हो जाएगा, मर जाएगा। और ये जो हीमोफिलिक जो जीन खराब है, ध्यान देना एक चीज और कि इनमें हमारा एक्स जीन ही खराब होता है। एक थोड़ा सा आपको यहाँ पे आगे बढ़ो, सारे क्वेश्चन आते हैं। देखो अगर ये एक्स एक्स इस प्रकार का है तो ये क्या होगा, ये मादा जो है ये क्या होगी, वाहक होगी, ठीक है? और इस महिला का ये जो दोनों खराब है तो ये महिला क्या होगी? ये ग्रसित होगी। और पुरुष में एक एक्स और एक वाई है, और ये अगर ये एक्स खराब है, वाई क्या है तो ये ग्रसित होगा। क्योंकि भाई पुरुष का एक ही एक्स है तो ध्यान देना ये जो दसवें गुणसूत्र पे स्थित होता है और दसवां गुणसूत्र भाई हमारा क्या होगा? यक्स अक्षी होगा, है ना? क्योंकि ये लास्ट वाला जो क्रोमोसोम होता है वो चेंज होता है, ना कि ये बाईस, तेईस, इक्कीस और सॉरी तेईस नहीं, बाईस इक्कीस उन्नीस, ये सभी हमारे क्या होते हैं? एक्स के मेल और फीमेल दोनों के ही बराबर होते हैं, ठीक है? चलो लास्ट क्वेश्चन, क्लाइनफेल्टर सिंड्रोम क्या है? क्लाइनफेल्टर सिंड्रोम क्या है बताइए? क्लाइनफेल्टर सिंड्रोम क्या है बेटा? ये आपने सॉल्व करने, थोड़ा सा मैं आपको यहाँ पे बता दे रही हूँ कि क्लाइनफेल्टर सिंड्रोम क्या है। देखो बेटा ये ध्यान देना, ये जो क्लाइनफेल्टर सिंड्रोम है ये किसमें है? ये मेल में है, एक मेल में है। मेल में गुणसूत्र की संख्या 46 है, इनमें एक की बढ़ोतरी बराबर कितने बेटा? 47 हो जाते हैं, यानी गुणसूत्र की संख्या क्या हो जाएगी? 47 हो जाती है। जब ऐसे 47 हो जाते हैं तो इनमें जो द्वितीयक लैंगिक लक्षण होते हैं ना वो प्रकट नहीं हो पाते, या इनमें क्या हो जाएगा, जो इनका स्तन है ना, देखो पुरुष का जो स्तन उभरा हुआ नहीं होता, लेकिन जो क्लाइनफेल्टर सिंड्रोम वाला व्यक्ति होगा थोड़ा सा इनका जो स्तन होगा क्या हो जाएगा? उभरा हुआ होगा, ठीक है, क्या होगा वो उभरा हुआ, यानी कि उभर के रहेगा, ठीक है। और इनमें इनका जो आ, टेस्टिस होता है ना, जो वृषण होगा वो अल्प विकसित होगा। जब वृषण अल्प विकसित होगा तो इनमें क्या होगा कि शुक्राणु का निर्माण नहीं होगा। तो ऐसे पुरुष को हम कहेंगे कि ये पुरुष क्या है? बांझ है, ठीक है, यानी कि ये पुरुष में क्या आ गई? कमी आ गई। ओके क्लियर। तो क्लाइनफेल्टर सिंड्रोम, टर्नर सिंड्रोम, तो ये सभी जो क्वेश्चन है ये आपने अच्छे से करके आने हैं। और ये जो दोनों, या तो आपका हीमोफीली हो, हीमोफीलिया हो गया, टर्नर सिंड्रोम हो गया और क्लाइनफेल्टर सिंड्रोम हो गया, ये हमारी आनुवंशिक बीमारियां होती है। क्या होती है आनुवंशिक बीमारियां? यानी एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में क्या होती है बेटा? स्थानांतरित होती है, ठीक है, ओके। तो मुझे उम्मीद है कि आप सभी बच्चे को ये जितने भी आज के क्लास के क्वेश्चन हैं वो बहुत अच्छे तरीके से समझ में आए होंगे। अगर नहीं आए हैं तो आपको वापस से इस क्लास को देखने हैं। ओके, तो बस आज की क्लास में इतना ही, मिलते हैं अगले क्लास में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक आप सभी बच्चे को bye bye, take care. Okay, चलिए।